मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। टेन चैप्टर तक हमारे कंप्लीट हो चुका है और आई होप आप सबका वर्क भी कंप्लीट हो गया होगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, आप सबको पता है कि आपकी थर्ड टर्म से स्टार्ट होने जा रहे हैं, तो मैं सभी से एक्सपेक्ट करूँगी कि आप सब अपना वर्क को कंप्लीट करके रखें और रेगुलर आप उनको लर्न भी करते रहें, क्योंकि जो चैप्टर आपको पढ़ाई जा चुकी है उन्हीं के अंदर से आपका कोर्स आएगा। तो आप रेगुलर अपनी स्टडी को जारी रखेंगे। ये नहीं कि आज मैम बताएंगी करेंगी तो मैं कोई रिवीजन वर्क डालूंगी तब आप करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपने बराबर करते, क्योंकि आपको पता है हम चैप्टर पे बढ़ रहे हैं आगे, तो इसलिए आप उनको रिवाइज़ करते रहें। ओके, तो चैप्टर हमारा इलेवन स्टार्ट हो रहा है आज, life in coastal plains and islands. हमने प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था कोस्टल प्लेन्स एंड Islands के बारे में जाना था कि कोस्टल प्लेन्स कौन-कौन से हैं, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न है हमारे, और इसमें कौन-कौन से हमारी स्टेट आती है, कौन सा क्या चीज़ें आती हैं, Islands के बारे में पढ़ा था। आज हम इनकी डिटेल्स पढ़ेंगे, यानी लाइफ के बारे में जानेंगे कि life in coastal plains and islands की में कैसी है, तो उनके जीवन के बारे में जानेंगे। ओके, तो ये आज की वर्ड मीनिंग है। देखिए वर्ड मीनिंग्स बहुत ईजी हैं इन सबके, जो रेगुलर हम करते आ रहे हैं, तो फिर भी एक बार इनके पैरा वाइज आप वर्ड मीनिंग्स लेंगे। तो आज के वर्ड मीनिंग्स है first located, L O C A T E D, located होना, स्थित होना। सेकंड है oil refineries, O I L R E F I N E R I E S, oil refineries का मतलब होता है तेल रिफाइनरियों को ही लिखा है मैंने यहाँ पे, तो तेल शोधन भी कहा जाता है उसे, तो तेल रिफाइनरियों भी कहा जा सकता है या तेल शोधन। तेल शोधन कैसे, जैसे आप सब जानते हो कि जब तेल वेल निकालते हैं तो उसे शोधन करना कहा जाता है, उसको शुद्ध करके लिखना है ना, तो शोधन किया जाता है उनका। थर्ड है mineral oil, M I N E R A L O I L, mineral oil का मतलब होता है खनिज तेल। नेक्स्ट है R E S I D E N C E S, residencies. Residencies means क्या होता है, घरों। रेजिडेंस कहते हैं ना अपन, घर, निवास स्थान, तो इसी तरह से रेजिडेंसीज है तो यानी घरों। नेक्स्ट है western, W E S T E R N, western means पश्चिमी। Coastal, C O A S T A L, coastal means तटीय। Plains, P L A I N S, plains यानी मैदानों।
Historical, H I S T O R I C A L, historical, historical means ऐतिहासिक। Dessert, D E double S E R T, dessert means मिठाई, है ना। तो इससे डेजर्ट क्या होता है कि जैसे जनरली लोग बाग क्या होते खाने के बाद मिठाई मांगते या वहाँ की क्या फेमस मिठाई, तो उसे डेजर्ट भी कहा जाता है, तो मिठाई। Occupation, O double C U P A T I O N, occupation, occupation means होता है व्यवसाय। Tourist, T O U R I S T, tourist means पर्यटक। Important, I M P O R T A N T, important means जरूरी, महत्वपूर्ण। देखिए यहाँ इम्पोर्टेंट मीन्स ज़रूरी भी कह सकते हैं, मुझे इम्पोर्टेंट वर्क है, तो इम्पोर्टेंट मीन्स ये नहीं कि यहाँ पे महत्वपूर्ण ही लिखा है, ज़रूरी, तो दोनों ही हम वे में बोल सकते हैं। ओके किस स्टूडेंट, तो हमारा चैप्टर 11 है life in coastal plains and islands, यानी जो हमारे तटीय मैदान है और द्वीप हैं उनके जीवन कैसा है, तो उसके बारे में इस लेसन में दिया गया है। The states and union territories located in coastal plains and islands include Gujarat, Daman and Diu, Maharashtra, Dadra and Nagar Haveli, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Puducherry, Andhra Pradesh, Odisha and some parts of the of West Bengal. The states, states means राज्य एंड यूनियन टेरिटरीज मीन्स केंद्र शासित, जो केंद्र शासित है उनकी लोकेटेड स्थित हैं इन कोस्टल प्लेन्स में, यानी कहाँ पे स्थित है, तटीय मैदानों में। एंड Islands जो द्वीप है इंक्लूड जिसमें शामिल है गुजरात, दमन एंड दीव, महाराष्ट्र, दादर एंड नागर हवेली, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और some parts of the West Bengal, यानी कुछ हिस्से पश्चिम बंगाल के। तो क्या समझे इस लाइन का मतलब क्या है? राज्य और जो केंद्र शासित हैं, जो स्थित है हमारे तटीय मैदान में और द्वीप है, जिसमें गुजरात को भी शामिल किया गया है, दमन एंड दीव को शामिल किया गया है, महाराष्ट्र भी है, दादरा एंड नागर हवेली है, गोवा है, कर्नाटक है, केरला, तमिलनाडु, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के भी कुछ हिस्से हैं। तो ये सब हमारे किस में आते हैं, जो हम आज जो चैप्टर पढ़ रहे हैं कोस्टल प्लेन्स और Islands में, उसके बारे में उसमें पूरे ही आएंगे, है ना। तो ये यहाँ पे कुछ हिस्से, तो ये स्टेट्स यूनाइटेड जो स्थित हैं कोस्टल प्लेन्स और आइलैंड में। तो फर्स्ट वाला जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स, यानी पश्चिमी तटीय मैदानों के बारे में। तो उसमें कौन सा आ रहा है, गुजरात।
Gujarat is located in the north western part of India. Gujarat located है, स्थित है, किधर की तरफ स्थित है? नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में। नॉर्थ यानी उत्तर, वेस्टर्न यानी पश्चिमी, पार्ट यानी हिस्से, तो भारत के उत्तरी पश्चिमी हिस्से में स्थित है। Gandhinagar is the capital of the state. और गांधीनगर क्या है? इस राज्य की क्या है? कैपिटल है। किस का राज्य की? गुजरात की। यानी गुजरात राज्य की राजधानी क्या है? गांधीनगर है। ओके, ऑक्यूपेशन, यहाँ का रोजगार क्या है, लोग बाग क्या व्यवसाय करना पसंद करते हैं या ज़्यादातर, तो the main occupation of the people of this state is farming. मुख्य व्यवसाय लोगों का इस राज्य का क्या है? फार्मिंग है, खेती है। देखिए ऐसे भी जनरली आपने नोटिस किया होगा कि हमने इतने चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा जो मेन ऑक्यूपेशन आ रहा है लोगों का उस राज्य का फार्मिंग आ रहा है। तो हमारे इंडियंस लोग क्या पसंद करते हैं? ज़्यादातर फार्मिंग करना पसंद करते हैं। तो यानी सबका लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? फार्मिंग है। The main crops grown here are bajra, jowar, sugar cane, cotton and groundnut. जो मुख्य फसलें जो यहाँ पे उगाई जाती है उसमें कौन कौन सी है? बाजरा है, ज्वार है, गन्ना भी है, कॉटन भी है और मूंगफली है, है ना। Gujarat is famous for textile industries and oil refineries. Gujarat famous है, प्रसिद्ध है, किसके लिए है? टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए, वस्त्र उद्योगों के लिए एंड ऑयल रिफाइनरीज के लिए, यानी ऑयल रिफाइनरियों के लिए प्रसिद्ध है, ऑयल शोधन के लिए प्रसिद्ध है। Mineral oil has been found in Ankleshwar. Mineral oil जो खनिज तेल है वो पाया जाता है अंकलेश्वर में पाया जाता है। ओके, तो अंकलेश्वर जो कि गुजरात का एक स्थान है वहाँ पे पाया जाता है। Diamond cutting and petrochemical industries have been set up in Surat. Diamond cutting का और जो पेट्रोकेमिकल्स इंडस्ट्रीज़ है, उद्योग है, वो भी यहाँ गुजरात सूरत में स्थापित किया गया है, है ना। तो हीरे की कटिंग का, पेट्रोवाल से संबंधित जो केमिकल पेट्रोकेमिकल्स इंडस्ट्रीज़ होते हैं वो भी रसायन संबंधी जो भी वो कहाँ पे सेटअप किया गया है, गुजरात में स्थापित किया गया है। Dairy farming is an important industry in Gujarat. और जो कि डेयरी फार्मिंग है, जो दूध उत्पादन का जो व्यवसाय किया जाता है वह भी महत्वपूर्ण उद्योग गुजरात में है। नेक्स्ट है इम्पोर्टेंट प्लेसेस। ओके, तो हम ये जो इम्पोर्टेंट प्लेसेस है वो अगली बार पढ़ेंगे, तो आज यहीं तक पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आप इनको रेगुलर पढ़ते रहेंगे ताकि आप अच्छी तरह से अपने स्कोर को गेन कर सकें। Okay and thank you.